शासन की महत्वाकांक्षी योजनाओं के साथ ही शहर व गांव में जल और जलाशय को संवारने के लिए साथ ही बचाने के तहत सरोहर धरोहर योजना क्रियान्वयन किया गया तो वर्तमान में अब भगवान भरोसे पड़ी हुई है। durg नगर निगम की अनदेखी और लापरवाही के चलते शहर के वार्ड 27 का पोलसायपारा तालाब अपनी पहचान खोकर अव्यवस्थित भगवान भरोसे पड़ा हुआ है, जिसकी अनदेखी कर durg निगम शासन की महत्वाकांक्षी योजनाओं को दरकिनार कर यहां कोई झांकने तक नहीं पहुंच रहा। वहीं इस तालाब का आलम यह है कि पहले की स्थिति में यहां अतिक्रमण से मुक्त कराकर बीच से रास्ता बनाकर शहर की जनता की सुविधा के लिए कार्य किया गया। वहीं अब ये तालाब गंदगी और कचरों की भेंट चढ़ चुका है। चारों तरफ सिर्फ गंदगी और जलकुंभियों की भेंट चढ़े इस तालाब में धार्मिक कार्यक्रम के साथ ही लोग इसमें स्नान कर अपना दिनचर्या कार्य करते हैं। अब durg नगर निगम की अनदेखी की तस्वीर यहां साफ नजर आ रही है। इस पर भाजपा के नेता प्रतिपक्ष ने durg निगम की कार्यप्रणाली पर उदासीनता दिखाते हुए प्रतिक्रिया दी।
देखिए, राजा जगतपाल की इस नगरी में जल व्यवस्था ऐसी है, पोलसायपारा तालाब, हरना बांधा तालाब, खाम तालाब, काई तालाब, आमा तरिया, ये ऐसा बनाया गया है कि durg शहर में कभी भी पेयजल संकट नहीं हो सकता। किंतु इसी शहर को पहले तालाबों के सौंदर्यीकरण के लिए जाना गया, लोग दूर दूर से देखने आए। यहाँ के मुक्तिधाम के बारे में यहाँ तक लिखा गया कि देखो तो मरने का मन होता है। आखिरकार उस शहर में पोलसायपारा तालाब, लुचकी तालाब, इनके आजू-बाजू के रहवासी उनके बदबू से परेशान हैं। ये स्थिति आई है माननीय विधायक जी के प्रशासनिक अक्षमता के कारण, महापौर के लगातार साथ-साथ घूमने के कारण। और फिर आप लोगों ने देखा है लगातार ये कहते रहे हैं, कभी 8 करोड़ रुपए तालाबों के लिए आ रहा है, कभी 3 करोड़ रुपया तालाबों के लिए आ रहा है। durg शहर की तालाबों की दुर्दशा का एकमात्र जिम्मेदार नगर निगम durg है। पोलसायपारा तालाब में कुछ वर्ष पहले बेहद अच्छा काम किया गया था, उसमें गंदे पानी के आवागमन को रोका गया था, अतिक्रमण से उसे मुक्त किया गया था, वहां अंतिम क्रियाकर्म के लिए स्थान बनाए गए थे। आज वो तालाब को देखिए आप जा करके, वहां खड़ा होना आपका मुश्किल है। इसलिए निगम प्रशासन की जिम्मेदारी है कि तालाब को गुजरे वक्त की चीज ना माने। इनको चूंकि ज-, भूगर्भ जल पे ज़्यादा नॉलेज नहीं है, इसलिए ये इसे वैसी चीज़ मान लेते हैं। तालाब हमारी धार्मिक आस्था का केंद्र है, तालाब हमारे वाटर बॉडी का, भूगर्भ जल का मूल स्रोत है, इसका तत्काल सम-, संधारण करना चाहिए। और तो और राज्य सरकार ने सरोवर धरोहर जैसी योजना तालाबों के लिए लगा रखी है, जिसे durg निग-, नगर निगम लाने में पूर्णतः असफल रहा है। हम लगातार आंदोलन इस विषय में किए हैं, आपके द्वारा मामला संज्ञान में लाया गया है। पोलसायपारा तालाब की सफाई जल्द से जल्द नहीं हुई तो भारतीय जनता पार्टी आंदोलन के लिए बाध्य होगी।
ग्रैंड ACN news के लिए durg से नसीम फारूकी की report.